Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Ash Handling System के बारे में। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा, Ash Handling System में एक प्रॉब्लम आती है, एक कॉमन प्रॉब्लम है, जिसमें क्या होता है, एयर पाइप जो होता है, होस पाइप, जो कि हाफ इंच या फिर एक इंच का यूज़ किया जाता है, कहीं कहीं पर हाफ इंच, कहीं कहीं पर एक इंच का यूज़ किया जाता है, वो बार बार पंचर होने लग जाता है। तो उसके पीछे क्या रीज़न है, क्या करने से वो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो सकता है, इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बेसिक जान लेते हैं कि Ash Handling System या फिर कन्वेइंग सिस्टम कैसे काम करता है। तो देखिए, उसका बेसिक ये है कि Ash Handling System या फिर कन्वेइंग सिस्टम में फाइन से जो डस्ट पार्टिकल रहते हैं उसे एक जगह से दूसरी जगह एयर के प्रेशर के थ्रू शिफ्ट किया जाता है, कन्वे किया जाता है। ठीक है, ये होता है आपका Ash Handling System. तो इसमें एक कॉमन प्रॉब्लम आती है, वो है कि एयर का जो होस पाइप रहता है, जैसे आप यहाँ पे इमेज में देख रहे हैं, ये जो मोटा पाइप दिख रहा है वो चार इंच का पाइप का इस्तेमाल किया जाता है, है ना, एमएस का पाइप होता है। अब देखिए, इसमें डस्ट और एयर का मिक्सचर जो है वो वो इसमें इसके थ्रू जाता है एक जगह से दूसरी जगह। उसके बाजू में आपको एक पतला पाइप दिख रहा है, ये है एयर का, एयर का पाइपलाइन है, जिसमें से हाई प्रेशर एयर जो है वो कन्वेइंग पाइप में गया हुआ है। देखिए, एक पतला सा पाइप लगा हुआ है, यहाँ पर एक इंच का पाइप लगा हुआ है। एक इंच या फिर हाफ इंच के पाइप का इस्तेमाल किया जाता है। ज़्यादातर एक इंच के पाइप का, यानी जिसका आईडी एक इंच हो, उस पाइप का इस्तेमाल किया जाता है। तो आप देख सकते हैं यू शेप में जो है ये पाइप है और यहाँ पर आगे में लगा हुआ है एनआरवी कन्वेइंग लाइन के ऊपर में, ये नॉन रिटर्न वॉल है, है ना। तो ये होस पाइप जो है वो बार बार पंचर होता है और हमको समझ नहीं आता है कि आखिर ये ऐसा क्यों हो रहा है। तो उसके पीछे का रीज़न इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ। जब कभी भी आपका ये जो एनआरवी लगा हुआ है, नॉन रिटर्न वॉल्व, अगर ये फेल हो जाता है तब क्या होता है, कन्वेइंग लाइन से जो डस्ट है वो वापस एयर लाइन की तरफ जाता है जब वो ऑपरेट होता है, तो जिसकी वजह से क्या होता है, फाइन डस्ट पार्टिकल्स जो है वापस उस होस पाइप में जाते हैं और जिसकी वजह से क्या होता है, पंचर बार बार आपका जो होस पाइप है वो पंचर हो जाता है। तो इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए आपको जब कभी भी ऐसा प्रॉब्लम आए कि बार बार आपका जो होस पाइप पंचर हो रहा है, तो होस पाइप रिप्लेस करने से पहले, जब पहली बार आपका होस पाइप पंचर हुआ है उसको रिप्लेस करने से पहले एनआरवी को चेक कर लें अच्छे से।
एनआरवी डैमेज हो जाने से, यानी कि एनआरवी के ख़राब हो जाने से ये प्रॉब्लम आती है कि आपका जो होस पाइप है वो बार बार पंचर होने लगता है। तो आप नया एनआरवी वहाँ पे रिप्लेस कर दीजिए उस एनआरवी की जगह, तो फिर आपका ये जो प्रॉब्लम है एनआरवी होस पाइप का बार बार फटने का, वो प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।